नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं निफ्टी में क्या इसका सपोर्ट है, क्या इसका रेजिस्टेंस है और कहां पे ये मंडे को जा सकता है, अप साइड जाएगा कि डाउन साइड जाएगा, ये सारी चीजें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले निफ्टी खोल लेते हैं। निफ्टी यहाँ पे खुला हुआ है, आप देख पा रहे हो, ये वीक पे खुला हुआ है। एक वीक का हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो वीक में क्या है कि ये जो पैटर्न बना रहा है ये एम पैटर्न बना रहा है। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो ये एक एम पैटर्न बना रहा है, यहाँ पे ये एम पैटर्न बना रहा है। अगर इसको आप देख रहे हो तो ये एम है। देखिए अब इसको क्या करना है कि अगर वीक में जा रहा है ये मार्केट, वीक में आप देखोगे वह एम पैटर्न बना रहा है, तो यहाँ पे एम फॉर्म करने के लिए पूरा कोशिश करेगा, यानी कि जो निफ्टी है वो एम पूरा पैटर्न बनाने का ट्राई करेगा। तो एम अगर ट्राई करेगा तो ये डाउनफॉल की तरफ मूव करेगा। अब आ जाते हैं एक घंटे के चार्ट पे, हम देखेंगे एक घंटे पे क्या मार्केट कह रहा है। एक घंटे पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि जब भी मार्केट ऊपर जा रहा है, यानी कि जब भी मार्केट ट्राई कर रहा है ऊपर जाने के लिए तो डाउन हो जा रहा है। यहाँ पे देखिए ट्राई किया, यहाँ पे फिर नीचे आ गया, फिर यहाँ ट्राई किया या नीचे आ गया, फिर यहाँ ट्राई किया फिर नीचे आ गया, फिर ट्राई किया फिर नीचे आ गया। मतलब कि मार्केट जो है वो डाउन ट्रेंड में है, यानी कि मार्केट ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है। अब जहाँ देखो यहाँ पे कुछ दिनों तक मार्केट सस्टेन किया, ऊपर जा रहा था, फिर यहाँ से डाउनफॉल कंटिन्यू हो गया एकदम। तो आने वाले समय में भी ये डाउनफॉल ही करने वाला है। अगर मंडे को मार्केट इस लेवल पे खुलता है, अगर मंडे को मार्केट इस लेवल पे खुलता है, अगर इसके नीचे यहाँ पे, अगर इसके नीचे कहीं आसपास ये ओपन करता है प्री मार्केट, अगर यहाँ पे खुल जाता है तो आप देखोगे कि यहाँ पे एक राउंड नंबर है सैंतीस दो सौ का, सैंतीस दो सौ के आसपास अगर खुलता है ये तो मार्केट डाउनफॉल कर सकता है। और कहाँ तक ये डाउनफॉल करेगा ये भी हम आपको बता देते हैं। ये डाउनफॉल करेगा यहाँ तक, ये जो आप लेवल देख पा रहे हो यहाँ पे सैंतीस, ये जो लेवल आप देख पा रहे हो सत्रह एक सौ के आसपास, यानी कि जो ये राउंड नंबर है यहाँ पे पहला टारगेट रहेगा और दूसरा टारगेट रहेगा हमारा ये, दूसरा टारगेट हमारा रहेगा ये, दूसरा टारगेट रहेगा हमारा सत्रह हजार। अगर इन दोनों को ब्रेक करके नीचे आता है तो काफी अच्छा लेवल हो सकता है, सोलह हजार सात सौ के करीब ये, सोलह हजार आठ सौ के करीब ये लेवल दे सकता है। तो अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाता है, अगर यहाँ पे जैसे टारगेट आप यहाँ पे मार्केट खुला, यहाँ पे आपने ले लिया, तो यहाँ पे लेने के बाद अगर मार्केट यहाँ पे आया, जब ये लाइन आपका रहेगा पोजीशन, तो अगर यहाँ पे ये मार्केट सस्टेन कर जाता है, यानी कि इसके नीचे सस्टेन कर जाता है, ये सपोर्ट को अगर रिस्पेक्ट ना करके इसके नीचे आ जाता है, तो आप नेक्स्ट टारगेट के लिए जाओगे, यानी कि वो टारगेट रहेगा ये। अगर मार्केट यहीं से सपोर्ट लेके ऊपर जाता है तो ऊपर आने के बाद आपका एक लेवल और होता है, यहाँ पे हम बता देते हैं आपको, ये जो ट्रेंड लाइन आप देख पा रहे हो, इस ट्रेंड लाइन पे वापस टच करके रिटेस्ट करके ये वापस से अपने डाउनफॉल में आने का ट्राई करेगा। तो ये जो दो लेवल आपको हम बता दिए हैं ये काफी बढ़िया लेवल है और यही होने वाला है मंडे को। और यहाँ पे आप देख पाओगे कि यहाँ पे जो मूवमेंट हो रहा है, यानी कि जो डाउन डाउनफॉल हो रहा है, कभी भी मार्केट ऊपर जाके रुक नहीं पा रहा है, वापस से वो नीचे आने का ही ट्राई कर रहा है। अब देखते हैं हम पंद्रह मिनट के चार्ट पे, पंद्रह मिनट पे आ जाते हैं। पंद्रह मिनट पे देखेंगे तो सेम वही कंडीशन है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे एक पहले ड्राइंग हम हटा लेते हैं थोड़ा। यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक लेवल है, ये लेवल आप मार्क कर लेते हैं हम, ये ऐसे एक लेवल है और यहाँ से एक ऐसे लेवल है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि ये एक नीचे से ये इतना लेवल ये जा रहा है। तो अगर मार्केट नीचे से ऐसे कंसोलिडेट कर रहा है तो यानी कि ये फ्लैग एंड पोल पैटर्न बना रहा है। तो अगर मार्केट इसके ऊपर, यानी कि ये जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर अगर ग्रीन कैंडल यहाँ पे क्लोज कर देता है, थोड़ा हम जूम कर लेते हैं, अगर मार्केट ग्रीन कैंडल इसके ऊपर क्लोज कर देता है, यानी कि ये जो ट्रेंड लाइन आप देख पा रहे हो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल क्लोज कर देता है तो आपको बहुत ही अच्छा लेवल मिल सकता है। यानी कि आपको कुछ नहीं करना है, बस ये जो आप मार्क किए हो यहाँ पे इसको उठा के आप यहाँ रख दो। अगर यहाँ से मार्केट ऊपर जाता है तो यहाँ पे आप इसको मार्क कर सकते हैं इस तरीके से। तो यानी कि जो ये आपको लेवल देगा ये काफी एक्यूरेट लेवल रहेगा। तो ये दो लेवल आप देख पा रहे हो। यहाँ पे आप छोटा-छोटा रेजिस्टेंस देख पाओगे। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है आपका 17,500 के आसपास, जो कि ये है, मार्क कर देते हैं हम। 17,500 के आसपास ये लेवल है, 17,500 के आसपास ये लेवल है। यहाँ पे आप देख पाओगे कि एक 17,500 पे एक रेजिस्टेंस आप देख पाओगे यहाँ पे। इसको अगर ब्रेक करने के बाद मार्केट यहाँ तक जा सकता है, यानी कि 17,630, 17,630 के आसपास ये जा सकता है। उसके बाद अगर ये भी ब्रेक कर देता है तो आपका चला जाएगा 17,800 के आसपास, यानी कि जो हाई यहाँ पे आप देख पा रहे हो 17,800 के पास। ये तीन लेवल आपको ऊपर हम दे देते हैं और तीन लेवल नीचे, यानी कि मार्केट अगर इसको ब्रेक डाउन करता है, ये नीचे वाली लाइन को, अपने सपोर्ट को अगर ये ब्रेक करता है तो नीचे भी काफ़ी अच्छा लेवल मिलेगा, और ऊपर भी अगर ब्रेक करता है तो आपको ऊपर तो काफी अच्छा लेवल मिलने वाला है। तो देखते हैं मंडे को क्या होता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं किसी अदर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।